अवैध चिकित्सा क्लिनिकों के खिलाफ प्रशासन की बड़ी कार्रवाई। सरमथुरा कस्बे से लेकर ग्रामीण इलाकों में अवैध चिकित्सा क्लिनिकों की बाढ़ सी आ गई है। वहीं उपचार के दौरान कई लोग इन झोला छाप डॉक्टरों के इलाज से अपनी जान तक गंवा देते हैं। प्रशासन द्वारा समय समय पर झोला छापों के खिलाफ कार्रवाई की जाती रही है, लेकिन जैसे ही मामला शांत होता है फिर झोला छाप सक्रिय हो जाते हैं। सरमथुरा कस्बे में शुक्रवार को प्रशासन एवं चिकित्सा विभाग की टीम ने अवैध झोलाछाप डॉक्टरों के खिलाफ अभियान चलाकर संयुक्त कार्रवाई की। प्रशासन की टीम को कस्बे के पुराना बस स्टैंड पर बिना वैध डिग्री के एक क्लिनिक संचालित होता हुआ मिला। इस पर टीम ने मौके पर कार्रवाई करते हुए एक अवैध क्लिनिक को सीज कर दिया। प्रशासन द्वारा की गई कार्रवाई के बाद झोलाछाप डॉक्टरों में हड़कंप समझ गया और झोला छाप डॉक्टर अपनी अपनी दुकानों को बंद कर भाग गए। साथ ही आपको बता दें कि सरमथुरा उपखंड सहित आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों में भी जगह जगह झोला छाप डॉक्टरों के द्वारा अपनी अपनी दुकानें सजा रखी है और मेडिकल स्टोर की आड़ में भी नौसिखिए इलाज करते हुए दिखाई दे रहे हैं। साथ ही पैसों के लालच में झोला छाप डॉक्टरों के द्वारा मरीजों को ओवरडोज दवाई देकर मरीजों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ किया जाता है और मरीज की तबीयत बिगड़ने पर उसे आनन फानन में refer.
Doctor Sachin Sharma ji B M S की डिग्री लेके बैठे हुए हैं और जिनका एक साइड में त्रिलोक मेडिकल के नाम से एक मेडिकल स्टोर चलता है और उसी के साथ में ये पर्चियाँ काट के इलीगल तरीके से मरीजों को देखते हैं, जिसमें जो वैध डिग्री के साथ इनको मरीजों को देखना चाहिए था, एक लाइसेंसधारी के साथ। डिग्री इनके पास यूनानी और आयुर्वेद वाली है, लेकिन एलोपैथी के साथ ये देखते हैं मरीजों को, ये गलत है। और इस तरीके से जहाँ जहाँ अपने शहर में मरीजों को देखा जा रहा है उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और धीरे धीरे आज अपने अपन ने यहाँ पर सील किया है और आगे और अपन करेंगे।
जिला कलेक्टर श्रीनिधि बीटी एवं पुलिस अधीक्षक सुमित मेहरड़ा द्वारा जिले में मेधावी युवाओं के उज्जवल भविष्य को सुनिश्चित करने एवं उनके पथ प्रदर्शन के लिए अभिनव पहल करते हुए शुरू की गई एसपीडीएम धौलपुर यूथ इंटरैक्शन कार्यक्रम के तहत आज कलेक्ट्रेट सभागार में जिले के प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के साथ पुलिस अधीक्षक द्वारा संवाद स्थापित कर उन्हें बेहतर करियर निर्माण की दिशा में मोटिवेट किया गया। इस कार्यक्रम के तहत जिला कलेक्टर एवं पुलिस अधीक्षक प्रत्येक शुक्रवार को समय दोपहर तीन बजे से चार बजे तक चयनित युवाओं से संवाद स्थापित कर उनका मोटिवेशन करते हैं। इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए जिले के यू पर ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा, जिसके बाद शॉर्टलिस्ट किए गए चयनित युवाओं को जरिए फोन कार्यक्रम में शामिल होने के संबंध में अलग से सूचित कर दिया जाया करेगा। इसमें शामिल होने के लिए दी गई लिंक पर फॉर्म भरा जा सकता है। इस कार्यक्रम में शामिल चयनित प्रतिभावान युवाओं को जिला कलेक्टर एवं पुलिस अधीक्षक द्वारा कौशल विकास, अन्य अवसरों, परीक्षा एवं साक्षात्कार की तैयारी, करियर काउंसलिंग तथा सरकारी योजनाओं की विस्तृत जानकारी जैसे विषयों पर संवाद किया जाता है।
बगैर चलाए ही हैंडपंप उगल रहे पानी, तर्पण करने पहुंचे लोग। जमीन के अंदर पानी का दबाव बढ़ने से उफन रहा कुआं, हैंडपंप। सरमथुरा इस बार पूरे प्रदेश में हुई झमाझम बारिश से सभी नदी नाले, तालाब आदि उफान पर आने से अचानक से डांग क्षेत्रों में भी जलस्तर बढ़ गया है और इसी को लेकर सरमथुरा उपखंड के ग्राम पंचायत झीरी में भी बारिश के चलते भूमिगत जलस्तर में तेजी से सुधार हो रहा है। जलस्तर बढ़ने से पानी का दबाव जमीन के ऊपर की तरफ उठ रहा है। इस वजह से हैंडपंप एवं बोर से पानी स्वतः निकलने की घटनाएं भी सामने आ रही है। वहीं कुआं उफान मार रहे हैं। वहीं इस संदर्भ में झीरी सरपंच प्रतिनिधि संजू सिंह जादौन का कहना है कि यह एक सामान्य प्रतिक्रिया है, इसे आर्टिजन बोर कहा जाता है। सरमथुरा उपखंड के झीरी गांव में लगे तीन हैंडपंप स्वतः पानी उगल रहे हैं। जिले में अकेले झीरी गांव में ऐसा मामला सामने आया है जिनमें हैंडपंप एवं कुआं से स्वतः पानी निकल रहा है, जिसका सबसे अधिक फायदा बुजुर्ग लोगों को मिल रहा है। पितृपक्ष यानी श्राद्ध पक्ष चल रहा है, ऐसे में लोग अपने पितरों को तर्पण देने के लिए पवित्र जगहों जैसे कुआं, हैंडपंप, तालाब, बावड़ी आदि का रुख करते हैं, लेकिन हैंडपंप से स्वतः ही निकल रहे पानी से लोग तर्पण कर रहे हैं। श्राद्ध पक्ष में इसका महत्व बढ़ गया है। सरमथुरा से जिला संवाददाता विष्णु कुमार सोनी की रिपोर्ट।
अपने बरसात बहुत हुई है साहब, अपने पानी की कोई कमी नहीं है। कुआँ यानी ऊपर आ गए, हेड पंपर में से पानी निकल रहा है अपने आप। अब भी बरसात है, ऐसी बरसात कभी ना आई। अब।
20 घंटे तक शहर धौलपुर डूबा अंधेरे में, विद्युत विभाग के अधिकारी एवं कर्मचारी कर रहे कछुआ चाल से कार्य। धौलपुर शहर में कल दोपहर तीन बजे से और अभी सुबह ग्यारह बजे तक लाइट के दर्शन नहीं हुए हैं। कारण यह है कि अधिक वर्ष होने के कारण नगर परिषद विभाग के द्वारा जेसीबी से मचकुंड रोड आईटीआई के पास एवं बाड़ी रोड पर पानी निकासी का कार्य चलाया गया। इस कारण जेसीबी मशीन से विद्युत की लाइनें कट गई थी। इस कारण लगातार 20 घंटे विद्युत आपूर्ति ठप रही, लेकिन गर्मी से परेशान लोगों ने अधिकारियों के पास फोन भी किया, लेकिन अधिकारी एवं कर्मचारियों ने फोन को स्विच ऑफ कर लिया एवं एक या दो लोग फोन को भी नहीं उठा रहे। ग्यारह पाँच पर लाइट आने पर धौलपुर शहर वासियों को गर्मी से राहत मिली। Dholpur bureau report team Chambal Prabha. किशोर किशोरी सशक्तिकरण कार्यशाला का हुआ आयोजन। सरमथुरा राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सरमथुरा में सरकार के निर्देशों की अनुपालना में किशोर किशोरी सशक्तिकरण कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस अवसर पर विद्यालय से आए सुगमकर्ता शिक्षकों को संबोधित करते हुए कहा, प्रशिक्षकों ने कहा कि प्रसन्न रहकर काम करने पर कार्य क्षमता में वृद्धि होती है। किशोर और किशोरियों को उनके अधिकारों के प्रति सजग करना शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य है। कार्यशाला में दस प्रतिशत राजू सेन ने कहा कि इस कार्यशाला में मीना राजू मंच, गार्गी मंच, बाल संसद अध्यापिका मंच आदि के गठन और उनके कार्यप्रणाली के बारे में जानकारी प्रदान की। पोषण, माहवारी प्रबंधन आदि बिंदुओं पर प्रगति गोयल के द्वारा संभागियों को बताया गया कि अर्चना मित्तल और मोनिका ने जेंडर संवेदनशीलता पर चर्चा की। कन्हैया लाल दक्ष प्रशिक्षक ने जीवन कौशल के बारे में संभागियों से चर्चा की। इस अवसर पर धर्म सिंह मीना और प्रीतम मीना आरपी सहित शिक्षक उपस्थित रहे। सरमथुरा से जिला संवाददाता विष्णु कुमार सोनी की रिपोर्ट।
जिले में सर्वाधिक परीक्षा परिणाम देने वाले सरोज देवी महाविद्यालय जगनेर रोड जारगा बसेड़ी में प्रवेश प्रारंभ। यहाँ स्नातक कला वर्ग में हिंदी साहित्य, संस्कृत साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र एवं विज्ञान वर्ग में गणित, विज्ञान, रसायन विज्ञान, जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान आदि विषय उपलब्ध हैं। हमारे यहाँ राजस्थान सरकार की विभिन्न छात्रवृत्ति योजनाओं का लाभ एवं आने जाने के लिए वाहन सुविधा उपलब्ध है। महाविद्यालय में अध्ययन के लिए वातानुकूलित कमरों की व्यवस्था एवं खेल के लिए विशाल खेल मैदान एवं पीने के लिए आरओ वाटर की सुविधा उपलब्ध है। यहाँ अनुभवी अध्यापकों के द्वारा स्नातक कक्षाओं के साथ साथ प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी कराई जाती है। जानकारी के लिए व्यवस्थापक राहुल शर्मा से संपर्क करें। प्रवेश फॉर्म प्राप्त करने एवं जमा कराने का स्थान जगनेर रोड जारगा बसेड़ी धौलपुर। हमारे यहाँ DElEd, GNM, BSc nursing, BEd, DPEd, BPEd एवं आईटीआई के कोर्स भी कराए जाते हैं। निदेशक बॉबी शर्मा, मोबाइल नंबर नौ नौ दो नौ सात एक एक आठ नौ दो। व्यवस्थापक राहुल शर्मा, मोबाइल नंबर नौ नौ पाँच शून्य तीन तीन एक दो सात दो।
एक पहल महिला आत्मरक्षा एवं सशक्तिकरण की दिशा में कल से जिला पुलिस अधीक्षक सुमित मेहराड़ा द्वारा आत्मरक्षा शिविर का आयोजन पुलिस लाइन धौलपुर में किया जा रहा है, जिसमें महिलाएं एवं बच्चों को कूड़ो मार्शल आर्ट का प्रशिक्षण दिया जाएगा, जिसमें महिलाओं, बच्चियों एवं बच्चों को कूड़ों के विभिन्न टेक्निक के द्वारा आत्मरक्षा के लिए पंच, किक, अटैक और डिफेंस आदि के तरीकों का प्रदर्शन कर दुश्मन पर काबू पाने के गुर सिखाए जाएंगे। आमतौर पर देखने को मिल रहा है कि महिलाएं अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर पा रही हैं, जिससे महिलाओं पर हो रहे छेड़छाड़ की घटनाओं से बचने के लिए उनको आत्मरक्षा शिविर के द्वारा खुद को सशक्त व मजबूत बनाने का काम किया जा रहा है। उक्त आत्मरक्षा शिविर 21 सितंबर 2024 से शाम 6 बजे से शाम 7 बजे तक प्रतिदिन लगातार पुलिस लाइन में आयोजित हुआ करेगा। इसमें सम्मिलित होने वाले इच्छुक महिलाएं एवं 12 साल के बच्चे ऑनलाइन या कार्यालय पुलिस अधीक्षक धौलपुर की पीए ब्रांच में कार्यालय समय में निर्धारित प्रपत्र में आवेदन कर सकते हैं। किसी कारणवश आवेदन नहीं कर सकने वाले भी इच्छुक प्रतिभागी शिविर में शामिल हो सकते हैं।
धौलपुर। आज कांग्रेसी नेता सत्यवान सिंह गुर्जर का जन्मदिन है। ऐसे में अपने नेता को बधाई देने का यह तांता सुबह से सोशल मीडिया से ही शुरू हुआ और फेसबुक, ट्विटर एवं व्हाट्सएप पर बधाई देने वालों का तांता लग गया। तो वहीं उनके निवास स्थान पर भी सुबह से ही लोगों का आवागमन सुचारू रूप से चालू रहा, लेकिन उनके नेता आज धौलपुर में नहीं होने के कारण समर्थक उपहार देकर ही वापस अपने घरों की ओर लौटे। लेकिन शाम होते होते उनके निवास पर उनके चाहने वालों ने उनके हम उम्र दोस्तों के साथ केक काटकर इस जन्मदिन के आज यादगार बनाया और एडवोकेट सत्यवान सिंह गुर्जर के उज्जवल भविष्य एवं दीर्घायु की ईश्वर से कामना की। इस मौके पर प्रमुख समाज सेवी केशव सिंह राणा, पूर्व नेता प्रतिपक्ष निजामुद्दीन, राजू भाई, दिनेश मित्तल, सिंटू गुर्जर, राम यादव, मनोज कुमार, एयू बैंक राहुल, अवधेश गुर्जर, उपसभापति इसरार खान, दीपू पंडित, संजीव सौरभ घुरैया, पुनीत कंसाना, सौरभ गुर्जर, शाहरुख खान, लवी खान सहित अन्य लोगों ने उनके निवास पर केक काटकर जन्मदिन मनाया। तो वहीं सुबह से शाम तक समर्थकों का आना जाना उनके निवास स्थान पर बना रहा।
हमारे सबके अजीज और मेरे छोटे भाई सत्यवान सिंह जी का जन्मदिन है। वो किन्हीं कारणों से उन्हें जरूरी काम से बाहर दिल्ली जाना पड़ा, इसलिए आज वो यहाँ हमारे सबके बीच में उपस्थित नहीं है। उनकी गैर हाजिरी में आज हम उनका जन्मदिन बड़े सभी मिलके बड़े हर्षोल्लास से मना रहे हैं और सभी भाइयों ने आज उनका जन्मदिन मनाया। हम सब लोग उनकी दीर्घायु की कामना करते हैं और उनका हमेशा उज्जवल भविष्य के लिए कामना करते हैं।
आंगई पुलिस ने अवैध शराब के बयासी पव्वों सहित आरोपी को किया गिरफ्तार। आंगई थाना प्रभारी रामअवतार मीना के नेतृत्व में की गई कार्रवाई। सरमथुरा जिला पुलिस अधीक्षक सुमित मेहराना के निर्देशन में जिले भर में चलाए जा रहे अवैध शराब के खिलाफ धरपकड़ अभियान के तहत आंगई थाना पुलिस ने अवैध शराब के खिलाफ कार्रवाई करते हुए अवैध देशी शराब के बयासी पव्वों सहित एक मुलजिम को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। आंगई थाना प्रभारी रामअवतार मीना ने बताया कि पुलिस टीम ने बटीकरा रोड के पास कार्रवाई करते हुए मुलजिम रामभान उर्फ भूरा गुजर पुत्र बच्चू सिंह गुजर उम्र 32 वर्ष निवासी गांव सोनी थाना आंगई को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। साथ ही पुलिस ने मुलजिम के कब्जे से बयासी पव्वों को भी जब्त कर लिया है। पुलिस ने मुलजिम के खिलाफ आबकारी अधिनियम में मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। आंगई थाना प्रभारी रामअवतार मीना ने बताया कि भविष्य में भी अवैध शराब रखने वाले एवं अवैध गतिविधियों में लिप्त अपराधियों के खिलाफ धरपकड़ अभियान जारी रहेगा। कार्रवाई के दौरान थाना प्रभारी रामअवतार मीना सहित बड़ी संख्या में पुलिस जाब्ता मौजूद रहा। सरमथुरा से जिला संवाददाता विष्णु कुमार सोनी की रिपोर्ट।
धौलपुर अड़सठवीं राज्य स्तरीय माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय सत्रह उन्नीस वर्ष छात्रा कुश्ती खेलकूद प्रतियोगिता का आज के डी शास्त्री कॉम्प्लेक्स में शुभारंभ हुआ। जिला शिक्षा अधिकारी माध्यमिक श्रीमती सुखो देवी मीणा, एडीओ रोहित बिष्ट, एडीओ पप्पू सिंह सिकरवार, संयोजक व चयन पर्यवेक्षक सुनील धवाई, विभागीय पर्यवेक्षक ममता गुप्ता, प्रधानाचार्य संपतराम मीणा व फिजिकल डिप्टी विजय उदेनिया ने खिलाड़ियों से परिचय भी प्राप्त किया। सत्रह वर्ष तिरपन किलोग्राम भार में नचीता गुजर नीम का थाना ने प्रथम स्थान तथा शीतल चौधरी डीग ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया। सत्तावन किलोग्राम भार में बबली कौशिक डीग ने प्रथम स्थान तथा अंजलि बीकानेर ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया। उन्नीस वर्ष में उनसठ किलोग्राम वजन में चंचल माली भीलवाड़ा ने प्रथम स्थान प्राप्त किया तथा सुमन फलौदी ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया। बासठ किलोग्राम भार में योग्यता कंवर ने प्रथम स्थान प्राप्त किया तथा गरिमा चौधरी अजमेर ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया। इस अवसर पर मीनू फौजदार, कल्याण विश्नोई, अनिल मिश्रा, संजीव श्रीवास्तव, चंद्रभान चौधरी, रूप सिंह, भगवान सिंह, मंगेश सिंह, उदयपाल मदन गोदारा, चंचल तिवारी, यशवीर लता कुमारी, सियाराम, यदुनाथ, निर्मला, सुनील तिवारी, विमल शर्मा आदि उपस्थित थे। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के निर्देशानुसार आज जिला कांग्रेस कमेटी द्वारा स्थानीय गांधी पार्क में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा के समक्ष कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर अभद्र टिप्पणियों के विरोध में धरना विरोध प्रदर्शन का आयोजन जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पंडित साकेत बिहारी शर्मा के नेतृत्व में किया गया। इस अवसर पर पूर्व जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पंडित दुर्गादत्त शास्त्री सहित सेवा दल, महिला कांग्रेस, युवा कांग्रेस सहित बड़ी संख्या में कांग्रेस पद अधिकारी, कार्यकर्ता, जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। पूर्व जिला कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष पंडित दुर्गादत्त शास्त्री ने राहुल गांधी पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं द्वारा की गई टिप्पणियों की निंदा करते हुए कहा कि राहुल गांधी शहीद परिवार के बेटे हैं। उनकी दादी और पिता ने देश के लिए जान कुर्बान की है। शहीद के बेटे पर अपमानजनक एवं अमर्यादित टिप्पणियां की जितनी निंदा की जाए उतनी कम है। भारतीय जनता पार्टी राहुल गांधी से डरी हुई है। डर के कारण उनके खिलाफ अपमानजनक बयानबाजी कर रही है। यह बीजेपी का संविधान को कमजोर करने का प्रयास है। पूर्व प्रधान धर्मेंद्र दिनकर, युवा कांग्रेस अध्यक्ष पंडित नीरू शर्मा, कांग्रेस सेवा दल की जिला अध्यक्ष समृद्धि दीक्षित, महिला कांग्रेस जिला अध्यक्ष श्रीमती भावना सिंघल, प्रदेश महासचिव लीना शर्मा, श्रीमती रोशनी शिवहरे, सेवा दल की महिला जिला अध्यक्ष आरती शिवहरे, मदरसा बोर्ड के संयोजक सुलेमान फारूकी, ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बाड़ी रामेंद्र मीणा, ग्रामीण अध्यक्ष शिबू लोधा, शहर अध्यक्ष उमर फारूक ने अपने संबोधन में कहा कि राहुल गांधी देश की बुलंद आवाज हैं। इस अवसर पर वरिष्ठ कांग्रेस नेता राजवीर मीणा, नेताजी सरमथुरा, जगदीश त्यागी, संजय बघेल, अविनाश शास्त्री, पूरन सिंह, रुस्तम सिंह एडवोकेट, लोकेंद्र कडेरा, शामू पंडित, ब्लॉक अध्यक्ष पूर्व अनीश खान, निजामुद्दीन खान, सेवादल बॉबी जगरिया, हरि सिंह पहाड़िया, पार्षद योगेंद्र अग्रवाल, मनीष मंगल, अनिल अरेला, केशव मीणा, मनरूप मीणा, बनवारी लाल जाटव, सुरेंद्र दरियापुर, मानवेंद्र सिंह, दीपक सक्सेना, बनवारी लाल जाटव, दिनेश त्यागी, राजेश प्रजापति, तरुण शर्मा, विजेंद्र सिंह परमार, अभिषेक शर्मा, देवराज विशाल, शुभम मुदगल, गौरव शर्मा सहित बड़ी संख्या में कांग्रेस जन मौजूद रहे। कार की टक्कर से बाइक सवार की हुई मौत। बीती रात एक तेज रफ्तार कार ने एक बाइक सवार को टक्कर मार दी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई एवं बाइक पर बैठा दूसरा व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे इलाज के लिए हायर सेंटर धौलपुर रेफर कर दिया गया। जानकारी के अनुसार शुक्रवार रात करीब 9 बजे योगेश उर्फ कल्ला पुत्र श्रीगिरी जाति गुसाई उम्र 40 वर्ष निवासी कोटरा बसेड़ी बाइक से बाजार से अपने गांव कोटरा लौट रहा था, जिसके बाइक पर एसवीर पुत्र रामनारायण उम्र 42 साल जाति गुजर निवासी कोटरा बैठा हुआ था। तभी बसेड़ी बयाना रोड पर नगला दरवेशा मोड़ के समीप सामने से आ रही एक तेज रफ्तार कार ने बाइक को टक्कर मार दी, जिससे वह दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। दुर्घटना के समय लोगों की भीड़ जमा हो गई। लोगों ने इसकी सूचना बसेड़ी पुलिस को दी, जिससे बसेड़ी पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को एम्बुलेंस की सहायता से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बसेड़ी लेकर आई, जहां डॉक्टरों ने योगेश उर्फ कल्ला को मृत घोषित कर दिया। वहीं एसवीर की हालत गंभीर होने पर उपचार के लिए हायर सेंटर धौलपुर रेफर कर दिया। हेड कांस्टेबल सूरजमल ने बताया कि रात 9 बजे घटना पर पुलिस ने मृतक के शव को सीएचसी बसेड़ी की मोर्चरी में रखवा दिया और सुबह पंचनामा तैयार कर शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया और पीड़ित द्वारा दी गई तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। बसेड़ी से अवधेश शर्मा की रिपोर्ट।
करीब नौ बजे मोटरसाइकिल और एक कार में एक्सीडेंट हो गया था, जिसमें मोटरसाइकिल सवार जोगेश और कल्ला की मृत्यु हो गई थी, जिसका पंचनामा कर पोस्टमार्टम कराया गया है। तहरीर प्राप्त होने पर मुकदमा दर्ज कार्रवाई की जाएगी।
कासिमपुर आयुर्वेद चिकित्सालय के लिए भूदान जिला कलेक्टर ने किया भामाशाह दंपत्ति का सम्मान। धौलपुर जिला कलेक्टर श्रीनिधि बीटी और उपनिदेशक आयुर्वेद विभाग डॉक्टर भरत सिंह झिरवार ने कलेक्ट्रेट में भामाशाह दंपत्ति रामजीलाल शर्मा और उनकी पत्नी निर्मला शर्मा को सम्मानित किया। भामाशाह रामजीलाल जी ने राजकीय आयुर्वेद औषधालय कासिमपुर के लिए तीन दशमलव पाँच बिस्वा भूमि दान की, जिससे नए स्थायी भवन का निर्माण संभव हो सकेगा। भामाशाह रामजीलाल शर्मा, जो पूर्व में ग्राम विकास अधिकारी रह चुके हैं और वर्तमान में हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी धौलपुर में निवास करते हैं, का यह दान ग्रामीण स्वास्थ्य सेवा में एक मील का पत्थर साबित होगा। इस अवसर पर जिला कलेक्टर ने भामाशाहों को जन कल्याणकारी कार्यों में आगे आने के लिए प्रेरित किया। आयुर्वेद विभाग के वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर विनोद गर्ग ने भी इस पहल की सराहना की, जो लंबे समय से अस्थायी भवन में चल रहे औषधालय को स्थायी रूप से स्थापित करने में मददगार होगा। उपनिदेशक डॉक्टर झिरवार ने भामाशाह दंपत्ति के योगदान और डॉक्टर गर्ग की प्रेरणादायक भूमिका की प्रशंसा की। इस महत्वपूर्ण अवसर पर आयुर्वेद कंपाउंडर नवल सिंह, जेपी शर्मा, बनवारी लाल शर्मा और ललित गर्ग भी उपस्थित रहे।
धौलपुर अधिशासी अभियंता जल संसाधन खंड द्वितीय धौलपुर में सहायक अभियंता एवं तकनीकी सहायक के पद पर कार्यरत शिव सिंह का ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट परियोजना जिला बारां में स्थानांतरण होने पर आज कार्यालय के समस्त अधिकारी कर्मचारियों ने किया भव्य स्वागत। मौके पर समस्त अधिकारी कर्मचारियों ने संविधान निर्माता परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की तस्वीर देकर तथा साफा बांधकर फूलमालाओं से भव्य स्वागत किया। X E N Manoj Kumar Sharma ने बताया कि Shiv Singh ji A E N ने दिनांक 4 जुलाई 2022 से 20 सितंबर 2024 तक दो वर्ष के कार्यकाल में जल संसाधन खंड द्वितीय में तकनीकी सहायक के पद पर कार्य किया तथा इस दो वर्ष के कार्यकाल में ईमानदारी निष्ठा से अपनी सारी जिम्मेदारियां निभाई आदि पर विचार व्यक्त किया। एईएन शिव सिंह ने धन्यवाद देते हुए बताया कि इस कार्यालय में स्टाफ के समस्त अधिकारी कर्मचारियों ने मुझे बहुत सारा प्यार दिया और मेरा भव्य स्वागत कर मुझे विदाई दी। मैं आपको हमेशा याद रखूंगा। धौलपुर आरएसी छठवीं बटालियन में तैनात डिप्टी कमांडेंट प्रकाश चंद्र का आज सुबह निधन हो गया। दो दिन पूर्व तबीयत खराब होने पर उन्हें जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां से उन्हें गुरुवार को इलाज के लिए जयपुर रेफर किया गया। बुधवार को धौलपुर में ड्यूटी के दौरान डिप्टी कमांडेंट प्रकाश चंद्र की तबीयत अचानक खराब हो गई, जिसके बाद उन्हें रात को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। तबीयत में सुधार नहीं होने पर डॉक्टर ने उन्हें रेफर कर दिया, जिसके बाद उन्हें गंभीर हालत में गुरुवार को जयपुर के एसएमएस अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान शुक्रवार सुबह उनकी मौत हो गई। डिप्टी कमांडेंट के निधन के बाद आरएसी में शोक की लहर फैल गई। डिप्टी कमांडेंट प्रकाश चंद्र धौलपुर से पूर्व करौली में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक के पद पर अपनी सेवाएं दे चुके हैं। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा द्वारा वित्त एवं विनियोग विधेयक में राज्य कर्मचारियों की वेतन विसंगतियों को लेकर की गई घोषणा की क्रियान्विति नहीं होने के विरोध में आज हजारों राज्य कर्मचारियों ने अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ के आह्वान पर पूरे प्रदेश में ज्ञापन दिवस मनाया और जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन प्रस्तुत किया। धौलपुर जिले में यह ज्ञापन महासंघ के जिला अध्यक्ष चंद्रभान चौधरी के नेतृत्व में गए प्रतिनिधिमंडल की ओर से जिला कलेक्टर धौलपुर को सौंपा गया। वहीं प्रदेश की राजधानी जयपुर में यह ज्ञापन महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष गजेंद्र सिंह राठौड़ एवं जिला अध्यक्ष छोटेलाल मीणा की अगुवाई में गए एक शिष्टमंडल ने मुख्य सचिव को प्रस्तुत किया। जिला कलेक्ट्रेट पर जिन कर्मचारी नेताओं ने संबोधित किया उनमें घनश्याम शर्मा, रामेश्वर डोंगर सिंह, ब्रजेश दुर्गेश यादव, अशोक कुमार, अतुल हुंडावल, राकेश शर्मा, राजीव ओमनरेश, होमेश्वर, राजवीर भगेला, राम लखन, चिंकी शर्मा, सुधा मधु यादव, भारत गुजर, गंगाराम, योगेश कप्तान, अशोक कुलश्रेष्ठ आदि शामिल हैं।
राजाखेड़ा क्षेत्र के गांव नागर एवं भीम की पर अपाचे मोटरसाइकिल एवं इको में घूमते हुए संदिग्ध व्यक्तियों को पकड़ा है, जिनसे पहले ग्रामीणों द्वारा पूछताछ की गई, लेकिन ग्रामीणों को भी वह कुछ जवाब नहीं दे पाए। संतोषजनक इस पर ग्रामीणों ने अपाचे मोटरसाइकिल पर बैठे हुए दो व्यक्ति भीमकी गांव से एवं इको में बैठे हुए सात व्यक्तियों को नागर में बैठा रखा, जहां पर पुलिस को सूचना ग्रामीणों द्वारा दी गई। पुलिस द्वारा मौके पर पहुंचकर उन सभी व्यक्तियों को हिरासत में ले लिया गया, जिनसे थाने में पूछताछ जारी है। गौरतलब है कि राजाखेड़ा क्षेत्र के ग्रामीण क्षेत्रों में इस वक्त बदमाशों का भय व्याप्त है, जिसके कारण ग्रामीण क्षेत्र के आम व्यक्ति वैसे आतंक के साय में जीने को मजबूर है। अभी कुछ ही दिन पूर्व राजाखेड़ा क्षेत्र के गांव सोनपाल के पुरा में एक बच्ची को गोली मारकर घायल कर दिया गया था, जिसका आगरा के एक निजी हॉस्पिटल में अभी उपचार जारी है। बदमाशों के भय के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में आम व्यक्ति सूर्य छिपते ही अपने घरों में कैद हो जाते हैं। आए दिन कहीं ना कहीं बदमाश द्वारा की गई घटनाओं की गोलीबारी की सूचना सुनाई देती है, जिसकी वजह से राजाखेड़ा क्षेत्र के ग्रामीण क्षेत्रों में इस समय पर व्यक्ति बदमाशों के भय से आतंकित हैं। राजाखेड़ा से बुद्धि सिंह उदेनिया की रिपोर्ट।